जैस्तिरी राम दोस्तों यगो पवितम परम पवित्रम परजापते ते सहे जम पुष्टाते आयुस्मर्ग घंपती मुझ हम शुभम यगो पवितम बलम अस्तू तेज़ है यह साधी में होता है यह साधी से पहले भी करवाया जाता है और यह क्यों करवाया जाता है इसे जूड़ी कुछ रहसे में ही बाते जो हम आपको इस वीडियो में बताते हैं तो देखते लिए हमारे साथ इस वीडियो में पूरा तो हम आपको बहुत सारी रहसे की बाते बतात आपने 16 संसकार सुनिये होंगे लेकिन जो परधान संसकार होंगे में 8 उप संसकार जिनके विशे में मैं आगे कभी आपको जानकारी दूँगा हिंदु द्रमें परते कि हिंदु का कर्तव है जन्यों पहनना और उसके नियमों का पालन करना जिस लड़की को आजी उन ब्रमचारी का पालन करना हो एह जन्यों धहन कर शक्ति है ब्रमचारी तीन और विवाई छे तारों की जन्यों पहनता है यगोपरित के छे तागों में इसे तीन धागे स्वन के और तीन धागे पत्नी के बताए गए है जनेव में तीन सुतर तिरमूर्ती ब्रह्मा विष्णु और महेश के पर्तिक देवरिल, पितरिल और रिसिरिल के पर्तिक मानने जाते हैं साथ इन तीन सुतर गायतरी मंतर के तीन चरणों के पर्तिक हैं जो तीन आसरमों के पर्तिक भी हैं जिन्यों के एक एक तार में तीन तीन तार होते हैं, अतै कुल तारों के शंख्या नो होती हैं, इन में एक मुख दो नासिका, दो आख, दो कान, मैल और मुद्र के दो द्वार मिलाकर कुल नो होते हैं, इनका मतलब है हम मुख शे अच्छा बोले, खाएं, आखों में अच्छ कर्मों के भी परथिक है पर वह हींशन ख्या एक तीन और पाँच होती है जनेव में नियेम की जनेव बाई गंदे के दाय कमर पर पहना चाहिए मैलम दर्विष्टत के दोरान जनेव को दाहिने कान पर चड़ा लेना चाहिए और हाथ सुफकर्टेही उतारना चाहिए इसका मूल भाव यह है कि जन्यू कमर से उचा हो जाए और आपवितर नहीं हो या बहुत जरूरी होता है जन्यू के धहन करने से क्या-क्या फाइदे होते हैं वेग्यानिक के तोर पे भी और सास्तरों के तोर पे भी हम दोनों बताते हैं बार-बार गोरे शंपन आने की स्थिति में जन्यू धान करने से ऐसे शंपन नहीं आते हैं जन्यू के हर्दे के पास से गुजरने से यह हर्दे रोग की शंभावना को कम करता है क्योंकि इसकी रक्ष संसार सुचार रूप से संचालित होने लगता है जिन्यों को दाय कान पर धान करने से कान की वे नस दबती है जिसे मस्तिक की कोई तंत्रा कारी करती है जिन्हें उधान करने से आयो बल और बुद्धी में वर्दी होती है जिन्हें उधान करने से शुद्ध चरीतर और जब तक वर्थ की प्रेना मिलती है जिन्हें के नत्व्यक्ता एमानविता के पुन्ने करतवों को पूर्ण करने का आत्मे बल मिलता है यगोपेसिंसकार बिना विद्धा प्राप्ती पाठ पुजा अत्वा व्यापार करना शभी निर ठक है जिन्हें के तीन दागों में नो लड़ होती हैं फल सरुप जिन्हें पहनने से नो ग्रह परसन होते हैं लेकि अब आपको बताते हैं कि क्या हिंदो धर्म में शभी को जिन्हें उधारन करना चाहिए हैं अगर शभी वर्णों को जिन्हें उधारन करना चाहिए तो किस सुम्बर में करना चाहिए ये सब बाते हम आपको इसमें बताते हैं सास्त्रों के अनुशार ब्रहमन बालक को 9 वर्ष, चत्रिये को 11 वर्ष और वस्ते बालक का 13 वर्ष पोरो संसकार होना चाहिए और किसी भी प्रस्तिति में विवायोगे आयोगे पोरो आवसे हो जाना चाहिए थोटी सी जानकरी हमने आपको यगोपवी संसकार के बारे में दी ये साधी का यगोपवी संसकार हो रहा है जब साधी होती है तो साधी से पोरो वे जनेव संसकार करवाया जाता है इसमें 6 तार का धनेव होता है जो आभी पैनेव होता है वो 3 तार का है हैं उनको सिर्फ तीन जिमेवारी रहती है उसको छे जिमिवारी यंंटी पत्न की भी होग जाती है तो ये और प्ढद्जी पून को कुछ न्याम समझाइन के अभी महां हो सुनाइंगे कि क्या क्या नियाम है और जनिवकी को सब पंदर जी इस वीडियो में आपको बताते हैं तो यह यगौपवित संसकार करने से पहले यानि उनको चहते श्वारानी से पहले उनको विद्धा पढ़ाई जाती है विद्धा कहने की बता है यक्द करवाने की बता उसको जिम्मेवारी समझाए जाती है उसके बाद का試र करने हिसी को मालूम होनी चाहिए और रिवधर में जरूर मालूम अब जो पंड़ा जी है इनको गुरू मंतर दे रहे गुरू मंतर अपने जीव में हर वक्ति के जीव में होना जरूरी है क्योंकि हर संकट की घरी में गुरू मंतर काम करता है तो ये कान में बता रहे हैं कि आपका गुरू मंतर क्या है उस गुरू मंतर को संकट के घड़ी में अगर पढ़ लिया जाए तो शभी प्रकार के संकट दूर होते हैं प्रगु सभी में उनका आना पूर्ण करते हैं क्योंकि गुरू बिना कुछ भी नहीं है भाई तो आज की वीडियो में इतना ही हैं हमारे विचार पशंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए सेर के जैसरी राम दोस्तों बने रहे हैं हमारे साथ जैसरी राम